बारा साल में एक बार भारत पुड़ा नदी के किनारे तिरनावाए नगरी में दुनिया भर में मुशूर एक महान उत्सव होता था मामांगम पंद्रवी सदी में मामांगम के असली संचालक वरलुवा राज्य के महराजा वेलातिरी को युद्ध में धोके से हरा कर मामांगम के मैदान को कोड़िकोड के सामराच सामूदिरी ने अपने हक में कर लिया पराजय को ना मानके या घुलामी का जंडा ना भेज के वर्लवु राजा अपने बहतरीन योद्धाओं को आत्मगाती योद्धा बनाकर हर मामांगम के दौरान भेजा करते थे सामुदरी के सेना की संख्यवल और शस्त्रवल के सामने कड़ा मुकाबला देने वाले वर्लवु राजा के वीर योद्धा मामांगम के मैदान में अपनी जान की आहुती देकर अमरत्व प्राप्त करते थे साड़े तीन सो साल से वर्लवु राज और सामुदरी के बीच चलती ये बदले की गाथाएं जिन्हें वहां के लोगों और बंजारों ने रेखांकित की हैं उनमें से सन सोला सो पंचानवे में घटी एक घटना की एक कालपनिक पेशगश है ये चलचित्र करते हैं करते हैं एक बार देखने के बार कभी न भुलाने जैसा अंगो सारे संसार में ये बस एक ही है मामांगम का महानुप सब चॉला राज्य के लोग विदेश से आये व्यापारी लोग उत्तर भारतिये पश्यम और पूर भारत से आये सब लोग हैं इस मनुश्य सागर में अरे बाम को कि जो मैंने बुला वो बुला चाहाक मस्षिन वैसे यह लोग मेरी बात समझ नहीं किन किन दिशाओं से कितना सारे लोग आते हैं यह देखें यहां के कारिगर जाहकों के आवशक्ता के अनुसार सामान बना कर देते हैं प्रति दिन कितना सवाल आता है और चला जाता है हमारे सामुदरी राज्य से शत्रुता रखते हैं पर उसी देश वल्लुआ राज्य चौधे वेद को अपनाके मक्का में जाके मिट्यू प्राप करने वाले चैरामन पेरुमाल के बाद इस महानगर के संचालन का उत्तर धाईत्वन पेला तरीका था यानि वलुआ राजा का चैरामन पेरुमाल ने ये अनुवती दे थी कि युद्ध के मैदान में जो जीतेगा उसी का होगा शासन भी और सामुदरी ने अपनी तलवार के बल से इसे जीत लिया ये तीनसो साल पहले की बाद है मेरी मानिय तो इतनी भ्यानक दुश्मनी विश्व में कहीं देखने को नहीं मिलेगे तिरुमांदाम कुन्य की माता का माला पहल कर माथे पर भगभूत लगाए आत्मघाती योधा आते थे पुराने समय में पर आजकल कहां से कैसे आकरमन करते हैं कोई नहीं जाता है जब गुलामी का जंडा ना भेजने वालों और विरोध परकट करने वालों को बुलाया जाता है ता चारों उसे लहरों की तरह आते हैं ये धर्ण योधाने रेशन के वस्त धारन करके अनेक रतनों की मालाएं पहन कर राजगुरु को दर्षना देने के पाद विगनेश्वर की पूजा और देवी मा का दर्षन करके खुशी का कोलाहल और आतिश्वाजी के बीच देवी मा की पाल की यात्रा निकालते हैं और वही से प्रस्थान करते हैं माहराज पाल की रच्टे समय बहुत शोर होता है और उसके बाद सामुद्री माहराज मुख्यमज पच्चते हैं तदपच्चात पूर्द की और मुड़कर तिरुनावाया भगवान को प्रणाम करके शाही तलवार उठाते हैं एरनाड के गोतवाल और कोड़ी कोड़ के तलचरूर को सौपा गया है माहराज की सुरक्षा का उत्तरदाईत्वर् और उसके बाद विरोध की घोष्टना इस सामराज में राज करने वाले आदर्निय सामूदरी महराज के मामांगम महोत्सों का मुख्य संचालक के रूप में पदवी लेने में यदि कोई विरोध प्रकट करना चाहता है तो सामने आ जाए आए आड़ाई अजारे टुट है ऴुटाई अचारे आड़ाई वुटारे वुटारे यह बग्मान चंदरूत पड़े पनिकर और आत्म घाती हो था कर दो बग्ष़ अप्रू भब भूज हो थायो भूल क्प्रूब झाल भूल क्प्रूब तुछ्रूब फड़ प्रूब दोड़ कर दो भूल कर दो घ्लाइ हाँ कि अजय प्रूजर रख सुख भुट हुआ हुआ हुआ! इसलम म vegan di Superman b ईसलम मतलोगा! कर दो! एस वपी वो! भील tak me उप्यावाब!! झालो कि अज़गा झालो, झालो कि बम धफऴा फिश कर दो दो, झालो कि अनुबा है, झालो! वाँ्छ प्रॉई है। भ्रॉड़ प्रॉड़ वाँ्छ प्रॉड़ नहाँ प्रॉड़ वोह। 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 हुआ वोह। वोह। और्फ पर्यों प्राइब प्राइब ऑ्राइब कर दो झांच कर दो ऑनिख पूज कर लगा अज olduğ Case वोग जोग पाहएंग और दवाएंगा दुग झार ली को मुझे देगल के टाईड़ा यह ताईगिक घ्री सबस्वार इन प्रेचे जुट को टुट के विदए झार युट एगाल युट को विक विदय ताल कर दूप जय झार खास दूब युट झार युट युट विद् अपना जाया अबेपने प्रचंदें। ये चंद है प्रचंड है ये साहसीय दन्य है ये पीद राति शोर ये शक्ति ग्रंध मावांद। ये खु़। हुष Nederland हुष हुष वाहनगद! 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 माँ आप ही तो कहा करें लड़कियों को युद्धकला सीखनी चाहिए चूला चौकी ही काफी नहीं है इनके लिए आप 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 माँ तिरमादाम की देवी आकर मेरे पलंग में विराज मैनोई थी आप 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 हे माता यह क्या सुन रही हो मैंने पांच पुत्रों को जनम दिया किंतो केवल तुम ही जीवी थो और भी आहोती देनी है यह भी सोचना है हो समय बदल गया है न पुत्र दिर्मांदान देवी ने मुझे आदेश दिया है मैं कैसे मना कर सकता हूँ भाईया बड़े भाई से बढ़कर पिता समान हो तुम मेरे लिए तुम चले गए तो मा की देखरे कौन करेगा बच्चों को कौन पालेगा हमारी रक्षा कौन करेगा कई उन्हीं जान क्या होती थी पर क्या प्राप्त हुआ मा आप इने समझाए यह मामंगमचल का एक मन्च है यह तो हर कोई जानता है मैं इसे रोप नहीं सकती मना है यही कुल की प्रथा है यही यहर इस कुल के ल है करे लिए यह ही मन कि यहांग यह मैं आप झाल चंद्रोत परिवार के किसी सदस्यों को ऐसा दर्शन मिला तो कोई क्या कर सकता है मारने और मरने का खेल है ये माहराज ने भी कहा वर्षों से योद्धागन जाकर भी क्या लाब हुआ आज तक हम किसी को रोक नहीं रहे हैं किन्तु कहे बिना भी नहीं रह सकते इन सब की देखरेक के लिए ये बच्चा ही बच्चा है इसका जाना आवश्यक है लाड़ प्यासे पालने के बाद अंतिम विदाय देने पर होने वाली पीड़ा को केवल माही जाती है कुल के बदले के लिए अब क्या और भी बच्च की आहूती देनी होगी तब तो घुलामी का जंडा ही सही है क्यों इस प्रकार की बात करते वे लच्चा नहीं आई तुम्हें मा की मम्ता वरलोवा राज्जी के सम्मान की रक्षा नहीं कर सकते तो यहां की ओरते बच्चा पैदा ही क्यों करती है अरे इतने वर्षों से तिरु मांगाम को निल माता का अशिर्वाद लेकर तिरु नवय जाके मंच पर बैठे उस राक्षास का सर काट कर वेला तिरी को जिताने के लिए जीवन की आहूती देने वाले सब मूर्ख है यह देश यदि जीवित है तो केवल उनके लहू का बदला लेने के लिए उन्होंने वीरगति प्राप की इस देश के सम्मान को बनाए रखने के लिए ऐसे मरना और माना सवभागी की बात है यदि सामुद्री को मार दिया तो वेला तुरी समराठ बनेगा मनुष्य का भै ही है जो उसे भैभीत करता है वर्लुवा राज जी में यदि के वल एक भी पुरुष्चीवित है तो वो मामांगम के मैदान में बैठे उस सामुद्री का सर काटके या अपने आहूती से अपने पूरवजों का मान रखेगा बंजारे गाउं गाउं घूम कर किसकी वीर गाथाएं सुनाते हैं गीतों में नाम आया तो फिर मृत्यू कैसे वर्लुवा राज के वीरों के सिवा उच्छल कूद और कलाबाजी और कौन जानता है गुलामी का जीवन बिताना नहीं प्राणों की आहुती देना ही हमारी प देवी मा को प्रोधित किया और कुल की मर्यादा को तोड़ के आत्मगाती योद्धाओं को बद्राम करने वाले के बारे में सोचता हूं तो लज्जा आती है उस दिन छल से हमें अपमानित करने वाले की संगत में क्या हम भी समिलित हो हमारा एक इतिहास है उसे भुलाकर अ उपर से संपत्ती और प्रताप फुदुमना के पास अधिक है वहला तिरी की सगी बहन है ये केवल कहने की बार यदि निर्ने का अधिकार केवल उसके पास है तो लेने दो मैं जाती हूं यहां से बैठी मांगडा से दूद उन्नी कोरन आया है हम अपना निर्ने सुनाए उससे पहले महराज ने किया आज्या दिया ये भी तो जान ले इस बात का नेन आप परिवार वाले करें यही महराज की राय है कुल की मर्यादा का मान रखना होगा और देवी मा के आदेश को ठुगरा के देश को संकट में भी नहीं डाल सकते इसलिए आत्म घाती यूद्धा को भीजने का सारे परिवार वालों ने बैठकर निर्ने लिया है यह महराज को कहे दीजिए उन्हीं को रहा है इसलिए यह महराज को कहे दीजिए उन्हीं को रहा है मामा जी मुझे भी दर्शन मिला मामा अंगम देखने मैं भी आऊँगा नहीं पित्र मैं तुम्हें नहीं जाने देंगे पित्र मैं तुम्हें नहीं ले जा सकता तुम्हारी माँ को नानी माँ को और पाकी मच्चों को अब बस तुम्ही हो मुझे भी तिरुमंदम कुनिल की माता ने दर्शन दिया है उपहार की मुद्रा देने के अफसर पर महाराज मंतरीगर्ण हाथी गोड़े त्यादी आएंगे मामा जी तेल की कटोरी लेना बोल गया जाओ लेकर आँ क्या बात है वेली जज्मान बात ये है कि जज्मान चिंता मत किजिए यहां आक्रमंट के लिए आए गुटमे से एक है इसके दो सास ही पच गया बनाने ही आने का तुस सास कैसे किया यह पहली और आक्री बार है अब कभी ऐसा नहीं होगा है अपके अपके लिए कोरी कोर्ट से नौका में आने वाले हमारे राज के गिरोह को लूट कर मार दिया सामुदरी की सेना ने उनका हुकम है कि बाहर से यहां कोई सोना नहीं लाएगा मैं अपने व्यापार का मामला पूरा करके लौट ही रहा था कि तब यहां की बातों का मुझे पता चला यह जानने के बाद मुझसे रहा नहीं गया और मैं तुमसे मिलने चला आया आपने अपने जीवें भर की कमाई का सोना इस कटार में रहा दिया बैमुना का निकाह कराना ना उसके लिए तो मोहिन है ना खुद उगाई काली मिर्च से हासिल किये इस सोने के कटार से तुम्हें उस जालिम को मिटाना होगा जो हमारे देश को तबाह कर रहा है इसे तुम अपने पास अपना तीसरा हाथ समझके रखना है मैं तुम्हारे साथ दो युद्धुकला घुरुकुल में जाके दो साल भी नहीं हुए ऐसे मासूम बच्चों को आत्मगाती युद्धा करार करके तालाब में डुबो दिया सामुद्री के लोगों ने हो सकता है सच्चाई की हमेशा ताकत के सामने जीतना हासिल हुए हूँ लेकिन कहीं को एक भी दिया न जला तो पूरा अंदकार हो जाएगा अंदकार में जीने की आदत पड़ गई है फिर भी रोश्नी के लाल अचे मन में अपना होसला बुलंद रखना लोग कीतों में अपनी जगा बनाओ क banyak दो, खॉलोज किसी हो भ ध हुका है, व क catast मैं प्लिफने लदेशा है तुम्हें मुझसे कुछ नहीं कहना है तेवी मा का आदेश मिला है ना जाना तो पड़ेगा ही जीवन भर प्रात्ना करती आई कि ये दिन आई तो आखों में नमीना आई केवल मेरी बात नहीं विजय प्राप्ति के लिए तलवार उठाने वाले किसे भी योद्धाने वाले के लिए वल्लोवा राज्ची के कोई भिस्त्री एक बूंद भी आसुन ही बहाएगी यदि बहाए तो वो अग्नी वर्षा होगी देवी मा से केवल एक काम ना करती हूँ आपके प्रतिभिम की तरह जनम लिए हमारा पुत्र जब बड़ा हो जाए तब उसका इस देश के लिए चान्द की आहुती देने के दिन देखने का कही अवसर ना आ जाए एक बार केवल एक बार ही मैं ही पीड़ा से पाऊंगी जब मैं यहां से प्रस्थान करूगा तो रास्ते के अंदकार को तुम्हें ही दी बग्पन के मिठाना होगा मुढ़के देखे बिना जब आगे बढ़ेंगे तब आपके हर कदम तले में रहूंगी देवी मा रक्षा करेगी हर कदम आपको विजह की और ले जाए करेगी मा प्रस्था करेगी हर का ज़ जब में से बग्पन । माहमईम राजा की ओर से उपाहर की मुद्राइन स्विकार कीजिए माहमईम काफी व्याकुल है इसलिए प्रस्तान का उस्साम नहीं मनाएंगे कहा वैसे भी प्रस्तान की बात गुप्त रखने होगी चारों शत्रू के गुप्त चर हैं ध्यान रखेगा बाकी की रिती रिवाजों में कोई कमी ना रहे ये भी उनका आदेश है मामा अंगम में जा रहा हो मा आशिरवात एक कि मुझे विदा कीजिए लोट करना भी आया तो पुत्र होने के नाते आपकी शेष जीवन के लिए मोहरे रखकर इन जर्नों को प्रणाम करता हूं केवल तुम ही हो मेरे लिए यदि तुम भी चले गए तो इस मा का क्रिया करम कौण करेगा जिंदा मत किजिए मैं तेरे नले में आपके लिए पिंड़दन करके जाओंगा तिरना वाय जाके उत्समच अधीन करके मारके या फिर मरके जीत प्राप्त करो पुत्र मामा जी के साथ मामंगम के लिए जा रहा हूं मा आशिरवाद देकर मुझे विदा कीजिए लटकर ना भी आया तो तो मैं तो पुत्र होने के नाते आपके शीष जीवन के लिए मोहरे रखके चरणों को प्रणाम करता हूं पुत्र होने के नाते आपके शीष जीवन के लिए मोहरे रखके प्रणाम करता हूं मा कर दो कर दो तेरुना वह जाके उत्सब मंच अधिन करके मार के या फिर मर के जीत प्राप्त करो पुत्र अपने मामा जी चंद्रोद से भी आके बढ़कर आक्रमन करना है तुझे और तुझे ही पहले अपनी जान की आहूती देनी है कर दो कर दो कर दो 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 प्रच्सक्राप्स कर दो, दो, कि उमना युप करूप हुआ। कि अनलगत के लिएाग के लिए घडियन की अधियां खरोत कर दो टो कि थी हुआ सेक्षाने सो, तो तो हुआ जा कि अज़ हा दो कि अलगत कर दो कि दो कि एगा ड़र रादा हुआ ! नहीं, पलड़ का देखना, यह लोट जाना मना है पुत्र मुंगल साथ रहेगा, तिर नल्ली में पिंच जान करना मन भूलना तुझे पताया न, शम्भू, कितने लोग इस रास्ते से आया जाया करते थे मामांगम के समय, महाकुम से भी जादा लोगों की भीर होती थी यहाँ पर, किन्तु आजकल समसान हो गया है इस देश का कैसा विनाश हो गया है इश्वर, कहीं तलच अनूर तो नहीं बजार रहे है खोलो, खोलो, हटा खोलो हाटक बंद करके ही रखना, ना कोई आएगा ना कोई जाएगा, आने वालों को वहीं पर रोकना होगा, सुरक्षा कर्मी कुरुप की समझ में आया? जी बिल्कुल सचेत रहना होगा, बल भर के लिए भी कहीं नहीं जाओगे अभी तो हमेशा आने वाले भी नहीं आ रहे है नाचने वाली उन्नी माया के कोठे पे विदेशी व्यपारी की हत्या हुई है वे महराज के बहुत प्रिये थे, बहुत बड़ी घटना है तलाचे नूर जी स्वैम पूछताज के लिए आ रहे हैं अब उनसे कोई नहीं बचबाएगा, राज्ट्रोही इस हत्या की पूछताज तला का पुनायर कर सकता है ना? केवल एक ही नहीं, बहुत सारे तलकापों के और सिनापतियों के नेतरत्व करने वाले महामंत्री तलाचेनोर स्वैम आ रहे हैं तो मरने वाला कोई साधारन व्यापारी नहीं हो सकता इस छानभीन से पत्थरी नहीं, पहाड भी तूट सकते हैं उन्नी माया का नृत्य महें इरामा, मलुआ राज्य के बड़े-बड़े लोगों की दंदौलत यहीं आ पहुंचती सामुदिरी के सामराज्य के शत्रूं का पता लगाने के लिए इस राज्य के कोने-कोने में आपके गुप्तचर फैले हुए तर भी आज तक एक भी शत्रू को पकड़ नहीं पाये तलकाप नाया महल की ओर प्रस्थान करें तो आपका विश्राम भी हो जाएगा और शांती से पूस्ताच भी कर सकते हैं पीरामा इस नामर तलकाप नायर को यहीं रहने दो वो नाचने वालियां कहा हैं बुलाओ उनका महामंत्री जी क्रोधित नहों यहां की सभी कन्या गायब है कि उन्नीम आया पकड़ के लाओ से नहीं तो कि कुछ भी को यह महल अति सुन्दर है लगान की महरों से नर्मेज सामुदिरी के राज महल से भी सुन्दर लेकिन ना अधिक भड़कीला है ना ही चमकीला कुछ लोग जो उस रात यहां पर थे उनसे बाहर पूछताच की जा रही है और जो लोग भाग गए थे उन्हें ढूंड कर वापस लाने का भी प्रबंद मैंने कर दिया है तला चिनूर मौत्र गलियारे में सुनहरा कालीन बिछाके चारों और जगमगाते दीपक जलाके महकते हुए चमपा चमेली बिखराके कस्तूरी और चंदन छिड़क कर सजावट के लिए तश्तरी और आइना लगाकर दूस से भरा सोने का पात्र और चेहरों को उजवलित करने के लिए रेशम क की बाती से अलंकरित करते हुए विदेशियों को सुख बेजती है यहां की लड़की है और यह लोग कहते हैं उन्हें पता नहीं वह पाते है यह यहां का संचालक है महुद है इसे जरूर पता होगी उन्नी माया की माया महामंत्री जैसे ही कुमरन ने आके हत्या की सूचना यहां महां भागने लगे मैं भी भाग रहा था उस गोलाहल के दौरान पल भर के लिए रारिचन को अपने खोड़े पर जाते हुए देखा उसके साथ उन्हीं माया भी गई बड़े ही उद्दन लोग थे वो यहां के अन्य लड़कियों को भी साथ ले गए चत पर पायल पहन कर दौड़ने वाले पैर किसके हो सकते हैं चमगादर या किसी बंदर के या देवी मा स्वयम दर्शन देने आई चाहे जो भी हो अब उसे देखना चाहेंगे रा हम अब ताम्बूल हो जाए अब ताम्बूल हो जाए यही वो चुही आहें जो छट पर दौण रही थी और यह उन्नी निली माया की छोटी बै अच्छा तो कभी लेवालों का पोशा उन्नी निली हां कहां से हो मैं दूर कायम को लम से यहां गुजारी के लिए आई हूँ कर दूर कर दूर को यह से यह कि अच्छारी के लिए यह वी टाल वार की नोग तुमारे ए सुछारी समान है अज्माना चाहोगी समस्त संसार को लुभाने वाली औरतों को छूकर, मैं उन्हें कस्त नहीं देना चाहता है, ऐसी मैंने प्रतिक्या लिये परदेशी व्यापारी को किसने मारा, अगर ये बात ये जानती है, तो केवल ये बताने के लिए ही ये अपना मुझ खोले मैंने किसी की हत्या नहीं किये ये है करो मारी, मॉंबू देश में तुमसे भी बड़ी-बड़ी चालाक लड़कियों को काबू किया है, इसने ये उगरवाई, तुम्हारे मुझ से सत्त इसकी बेश-बूशा और चहरे के पीछे, जो भी रहस से छिपा, वो मैं जानना चाहता हूँ इरामा, और से पहले माया को पकड़ना होगा सामुदिरी राजा की दया से जीवित है मैं और मेरा परिवार उनके लिए हम जान दे सकते हैं और जान ले भी सकते हैं, यही हमारा कर्द भी है हम और कुछ नहीं जानते हैं, तुम जो कुछ भी जानती हो, मुझे बता दो उन्नी नेली नहीं तो यहां की हर एक लड़की को इसी तरह प्रतारित करके, मैं सच उगलवाँगी बता देए, बता देए, बता देए सरकार माया दीदी के इंवड्य के लिए मैं गीत गाया करती थी बस यही काम था मेरा सारा परीक्ष्रम हम लोग करते थे, और धन माया दीदी रखती, मुझसे और साहा नहीं गया, इसलिए हध्या करनी पड़ी, दीदी कुवश में करने वाले बर्देशी को मार दिया, वो उन बर्देशी व्यापारियों में से नहीं था, जो यहां छोटे मुटे व्यापार करने आते, वो अपने पास असी मित सोना और हीरे मोती रखता था, ऐसा कोई दूसरा मिलने के लिए, मुझे अगले मामांगम तक प्रतीक्षा करनी पड़ती, तब तक कौन जीवित जाती थी मामंत्री, पर मुझसे भूल हो गई, इस कोंधी नायर की बातों में आकर, मदिर और अफीम देकर उस परदेशी को वश्मे करके, चतुराई से कुछ रत्न बेचने के हमने यूजना बनाई थी, तुम नाचने वालों के पास धेर सारे रत्ने हैं कहते ही, विश्वास किया, विश्वास नहीं किया, मामंत्री, जैसा आप समझ रहे हैं, वो कोई साधारन व्यापारी नहीं था, बड़ा ही चतुर था वो, डच सेना ताला कापु नायर को उपहार में दिये रत्न थे वो, उन्हें खरीदने का धन यहां, वल्लुवा राचे में किस के पास है, उन रत्नों को बेजना चाहते थे उस परदेजी को, नरत्य की रात हवेली के पीछे, मंदर के पास सौधा करने का निश्चय किया, अगर दीदी को पता चलता तो वो मुझे मार देती, बहुत संभल कर डर डर कर मैं वहां पहुँची, रत्न हाथ लगते ही परद परदेजी उन्हें दिये बिना ही चला जाएगा, मैंने भी उसे जानी नहीं दिया, उस विवात के भी जब उसने अपनी कटार बाहर निकाली, तो सास जुटा कर मैंने उस पर बाहर कर दिया, वो परदेजी मर गया, शफ को ठिकाने लगाने से पहले ही, हमें ढूंटे ढू अपराद स्वीकार कर, मैंने उन्हें भागने दिया, मामंत्री, जीवन बसर करने के लिए, जो अपराद मुझसे हुआ है, उसके लिए, जो भी दंड देंगी, वो मुझे स्वीकार है उल्ली निली, माया से भूल हो गई, तुम केवल गाई का नहीं हो, बल्कि अभिनेत्री भी हो, एक खुशल अभिनेत्री, कालपनिक रत्नों का रहसे रहने दो, उस मंदिर के आसपास काटो भरे बबूर के पेड़ है, कोया का शव देखने यदि तुम वहां गई होती, तो उसारे शरीर में बिना खरोश के तुम लौट नहीं पाती, वहां के कीछड़ों में तुम्हारे पैरों के निशान भी नहीं चपे, तुमने इस कोठे के बाहर कदम तक नहीं रखे, तुम जिन रत्नों को बेचना चाहती थी, उनकी शुद्धता कितनी थी नीनी, वो कहां और इसका पता भी नहीं होगा. क्या यह वही हैं, इसके बारे में तुम बता रही हैं? उस रात नाचगाने के बाद जिसके साथ तुमने इसका सौधा किया, वो फर्देसी समर्कोया नहीं था. उस रात जो ब्राह्मन तुम्हारे साथ था, ये पत्थर उसके पास लेगा। केबल इतना ही नहीं। किसी की जान लेने की मनोदशा है, तुम्हें उनी नहीं लेगा। तुमने जो नाटक किया उसके परदे की पीछे जाए कोई भी छिपाओ। उसे कल सूर्योदय से पहले सामुदिरी महाराज का मंत्री ये तलचेनोर दाहर लेकर आएगा। शर्ण भर के लिए भी ये सोने ना पाए। असली खेल तो अब मैं खेलूंगा। जो भाग गे थे उनके बारे में कोई जानकारी मिली ही रामा। असाइविर नासर्म ये खेले लगा, इसेीinda कोई बारे दुप झाल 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 कि इस राज्य के महान संगीत अग्यवी जिसकी प्रशंसा करने से नहीं चूकते ऐसी सुन्दर कन्या की आँखों को क्यो ठका आँखों से पर्दा हटा दें तो क्या ये तलवार की नोग को भी अपने वश्वे करने की या डर गए कि इसकी आँखों की ज्वाला में तुम सब जल कर खाक हो जाओगी ये कहीं भागना चाहे इसलिए सेना के संग गय तलिक आपको भटकने दो इसकी आँखों की पट्टी खोलो ताकि इसमें छिपे सत्य को में देख सकूं पसंद आया इससे बढ़कर भी कुछ है उस माया के लिए जो केवल मेरी है उसके गली का मंगल सूत साहुकारों के समक्ष नाचने वाली के भागी में मंगल सुत्र कॉन है साहुकर अपने घर की धन दौफ़द को बेच के या गेर्वी रख के एक राथ यहाँ पिताने के लिए आने वाले वासना के भूखे? तुम्हें दौलत की चमक से नहीं, अपने मन की चमक से अपनाना चाहता हूँ. आने वाले मामंगो उटसव से पहले, मैं कोई उपाही निकालूगा. मैं यहां से तुम्हें अपने साथ ले जाओगा. लेकिन रारीचन की सारी उजनाओं को उलट-पुलट करते हुए, मामंगम के कुछ दिन पहले, विदेशी व्यापारी समर्कोया यहां पहुचा. मैंने तु निर्णे ले लिया था, माहमंद्री. मामंगम के पश्चात, माया के साथ कहीं विदेश जाकर गर बसाओगा. मेरे अंदर जोला मुखी पटरा था, मामंद्री. वो दिर्श में देखनी पाया. तुम लोग जाओ, मैं आते हैं। नै तुम्हें ले जाने के लिए आया हूँ. मंदीर के पास तुम्हारी प्रतिक्षा करूगा. पागलों जैसी बाते मत करूगा. उन्होंने मनोरंजन के लिए महरे दी है, जो अभी तक समाक नहीं हुआ. उसे कैसे रोक दूँ? यदि तुम नहीं आई, तो दुबारा मनोरंजन के लिए यहां कोई पर्देश ही नहीं बचेगा। मेरे कहने के अनुसार उन्ही माय मंदिर के पास आ गई। मैं उससे कोई बात करूँ, उससे पहली वो विदेशी भी वहाँ पहुचा। मेरे सामने एक ही विकलता। मत लगाना उसे? इसका तातपर ही है उन्ही माय ने नहीं, तुम तुमने समरकोया की हत्या की इस नाचने वाली के लिए, है न? मैं लाचार था, महामत्री अधिरे में जब उन्ही माय को मारने के लिए आगे बढ़ा तो मुझे पीछे से उस पर वार करना पड़ा। उसके सीने में खाओ का निशान था उस पर पीछे से बार नहीं हुआ रारीचन तुम ये काम नहीं कर सकते उस राज समर को मारना किवग तुम्हार ही ने किसी के भी बस की बात नहीं थी तो किसी भी अकस्मात के लिए हर खशंड चोकन ना रहता था बल्लुआ राज्य के कोने कोने में उपस्ति जितनी भी सेना और उनके सहायक है उन्हें शरीर और मन से लड़ने की ताकत थी उनके पास इसी कारण वश सामुदीरी का विश्वास बात रस्ता दुश्मन होगे, जा कर देखो जा कर देखो एक पोठे की लड़की और उसके प्रेमी के हाथों इसी मंदिर के पास मरने के लिए जनम नहीं लिया था उसने जनम जनम के बदले की आग को अपने अंदर छुपा के मामंगम के लिए आने वाले आत्मगाती योगधाओं को मिटाने के लिए आया था वो कुछ भी नहीं है ये वह वोलग नहीं है जनम उन योगधाओं को ढूनते समय यदि उन की मिर्ध्य हो गई तो इसका आर्थ है जिन्हें वो ढून रा था वो से मिल गये होंगे या उन्हें वो मिल गया होगा। इतने पूछताज करने के बाद भी तुमसे आखिर किसे बचाना चाहते हो मुझे ये जानना है मुझे ये जानना है मुझे ये जानना है मुझे से भरी मामांगम की नगरी ये मंदिर स्नान करने के लिए घाट स्नान धर के पूर्व में स्त्रीयों के लिए विश्राम धर और पश्चिम की ओर मंदिर के मुझे द्वार से वागई उर महल तक का कच्चा रास्ता ये मंगाट अचन की हवे में नदी के इस पार तेक्यकरा मंदिर के पास इराल पाड का खेत और घर तीस हजार सैनिकों की सुरक्षा जिसने स्वयम ये देखा हो वही इसकी रचना कर सकता है कौन हो सकता है आखों देखे द्रिश्य की तरह इस मामांग उत्सव की रचना किसने की इस चित्र की पूरी रचना पिछले कुछ दिनों में की गई है ये समझने के लिए इसका ये गीलापन ही पर्याप्त है कौन है वो वो केवल एक चित्रकार ही नहीं था मंत्री महुदे इन दिवारों को खड़ा करके उन पर ये जहत बिठा दी और आपकी सेना ने जिन घरों को सर्वनाश कर दिया था वहां पड़े शवों का दहा संसकार करके अनात हुई इन लड़ियों को यहां लागे उन्हें आस्रा दिया एक सगी मा की तरह उनकी देखरेक करने वाला केवल वही था हमारी तरह वो एक साधारन व्यक्ति था मार्न वे जिन कुओ का लागे लुआ मार्न वे व Ephाया मार्न वे तरह ये झांच एक सथ़से था मालूम होता है पूनम का चान बादलों को चीर के धर्ती पर उतराया शेखर जी अभी भी आप रोगमुक्त नहीं हुए ना तो यहां के जागिरदार को आप चाहिए और ना ही समूदरी के महामंत्री तारा चेनूर को छोटे-छोटे काम के बदले में इतनी धन राशी मांगते हो वो भी इन मासूम कन्याओं से जो मूभी नहीं खोल सकती तुम्हें तेल खरीदने के लिए दी गई मोरों से अगर चाहते तो लखडी के बजाए यहां सोने के खंबे बनवा सकते थे पता है चार सिक्कों के लिए किसी की जान भी ले सकते हो खाली हाथ मत जाना चलो निकलो यहां से अब फिरुना वाया मामांगम की समापती तक तुम में से कोई भी इस चौकट के अंदर कदम नहीं रखेगा चाहे अपनी बीवी के गहने या जमीन रखो या बेचो यहां आना है तो हजार मुद्राय हाथ में रखनी होंगी तुम नायर लोगों को वो ऐसे ही थे जिनके लिए अपनी कला का प्रदर्शन करना जैसे कोई खेल था अब एक पान हो जाए बिल्कुल हो जाए लीजे लगता है इसी आंगन के हैं और यह सुपारी विदेशी लगती है जी हाँ हमारी मिट्टी इसकी जड़ नहीं पकड़ती इसलिए उपच कठिन है दिखने में कितनी सुंदर है सोने से भी बढ़के यदि आप चाहे तो आभीदर आराम कर सकते हैं नहां पर हवा और रोश्नी बहुत अच्छी है सब साफ दिखता है अरे गोंदी बोलिये तुम तला कापुन आयर की दलाली खाका कर मोटे होते जा रहे हो लेकिन जैसे अंग्रिजों से हाथ मिलाया वैसे दूसरों से मेल मत रखना सारा पहाडी माल जमीदार नंबडी ने डच लोगों को दे दिया तो किसी को कुछ दिये बिना सीमा पार हो जाएगा कितना कमा सकते हैं देश भले खाक में मिल जाए तुम लोगों को धन बनाना है तुम्हारा पेट कभी नहीं भरता राजा महराजा उनके मंत्रिगण और सगेवाले सब एक जैसे मामांगा में लिए सारे निर्णे बदल जाएंगे नहीं बदलती तो वह है यह मिट्टी और यहां के लोग चित्रकार महोदे वल्लोव राज्य से आने वालों से एक कहानी सुनी किसी दैविक बालक की कहानी वो हौसले से योधा था शरीर से नहीं सुना है 25 साल पहले ऐसी विद्याएं करने वाला कोई जीवित रहता था चंद्रोथ का आत्मगाती युद्धा उचलकर एक बर हवा में उड़ता तो नीचे नहीं उदरता था ओपर आस्मान में रहकर हवा में चलकर वो कलाबाजियां किया करता था कहते हैं कि अद्भुत थी उस भगोड़ युद्धा की युद्धकला वही परंपरा है न चंद्रोथ की 24 साल पहले मामांगम देखने वालों ने कहा है कि उसकी तलवार बाजी उचलना पक्षियों की तरह उड़ना बहुत ही अद्भुत था मरकार के तीरबाज भी निशाना नहीं साथ पाते थे ऐसी हवा में की जाने वाली युद्धकला पूरे 25 साल बाद अब देखने को मिली है उस दैविक बालक में सामूद्री का अंद करने के लिए आने वाले आत्मगाती युद्धाओं की परशंसा हो रही है ना बंजारों का क्या है वो तो किसी का भी गुणकान करेंगे मामांगम का उत्सो आराम होने से पहले ही एराडी और तानी नायर लोग जोश में आ जाते हैं तलवार से छोटे कट के बच्चों को भी योद्धा बना कर आहूती देने की इस फर्धा है उनकी हां में हाना मिलाई सर भी कटेगा घर भी मिटेगा ऐसी गाथाएं सुनकर रोमान्चित मत हो जाओ जाकर आराम करो कि ओम भूर्भुवस्वह तत्सुवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमही धीयो योनः प्रचोदया यहां पर एक दैवी चित्र की रचना करना चाहता हूं लकडी के पात्रों में विविद रंग तैयार होने लगे काश्मीर के केसर का पहले की तरह रंग लाल नहीं है लाल रंग चाहिए तो वल्लव राज के खिलते गुढ़हल से लेना होगा उसे कहते हैं लाल जैसे रक्त बैता हो अज़ बढ़िए लाल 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 लाथ लाल लाथ लुप चित्र रचना आधी हुए थी कि वहां समर्कोया पहुचा तुम चित्रकार गुरूप हो ना कुछ चैरों की रचना करता हूँ गीत गाथा ये लोग भूल जाएंगे लेकिन दीवार के रहने तक चित्र बचा रहेगा है ना इस देश में आते जाते ना चोर उचकों से सतर्क रहिएगा और गुप्तिचरों से भी तिरुनवाया से लेकर कारंपुडा तक सामुद्रिय के गुप्तिचर फैलें पलक छपकते ही ना सरोर जाएगा अब कहां जा रहा है रंग जमने के लिए रसायन मिला के रखा है जम जाने से पहले लगाया तो ठीके का नहीं और दिवार भी ढह जाएगी आप आराम कीजिए ना संध्या की बेला में महल की सुंदर्था में चार चान लग जाएंगी कुरूब की आँखों में कोई राज है उसके पीछे कोई कहानी भी उस पर नजर रखना कि आँखों में अग्या की इव घाएंगी वहां कोई शत्रू नहीं था मोद है, वैसे जंगल में जढ़ने के पास हमें जो मिला, वो हमारा गुपतचर परन गोडन था, अब वो बोल नहीं पा रहा लगता है इसकी जीब गले में टग गए मोद है, ना बाहर आ रही है ना अंदर जा रही है इसे मेरे पास यहां सूचना देने के लिए भेजा गया था, कि समर कोया वहां सुरक्षित पहुँच गया है, लेकिन इसे यहां मेरे पहुँचने के बाद लाया गया, जंगल में इसके साथ किस तरह की घटना घटी वो ये स्वयम ही बताएगा काइमल ने तो सूचित किया है महुदय कि वहां कोई संदेज जनक बात नहीं है और ना ही इस पर कोई हासा पाई के निशान है अर नहीं है प्पलेशर अतल सर दो अएश्यों जा फिरोगा लुड़ी जा नाव्यों गला झाल इंएवरा मेरा झाल युर्छी करूंग तो जा झाल झाल प्रकार झाल झाल इंएपरा झाल dönुए हमाने एंएपरा झाल आब झाल आएपरा टुछ। लुई औरेण के लिए लुई लुई युई लुईंगार्ण करते हैं और देखे अगर्णлы प्रापक से क्या पर चुई भार्ण कुछ तक तक मैं मैं जोज करिंए कि अछितो चैया यूँ साथ को चुछ इसो जड़ जड़ा कि अरह कि अजया हुड़ जब टी अजया हम दो पाइब कि अजया हम वो यह रज़ रजम सब्टेश सरे एक पहा प्लेडर राधि झाल था हुआ हुआ ! व 두क पिल्ड़ राधि लिद पिल्ड़ रहा वह फिल्ड़ रेंडर ले एक प्वर राधि रेवा प्रूब अब 워ывать में? झाल kidnapped अबया करते नाए अबोल अबोल प्रूब प्रूब किसीना किसी कारणवर्ष ये बोलने की स्थिती में नहीं है फिर भी परंगोणन की बातों में बहुत से सच्चाईयां जो किसीना नहीं बताई यहां पहले कभी किसीने भी ना देखे हो ऐसे दो अज्यात लोग आये थे एक युवा पुरुष और एक बच्चा कौन है वो उनके पीछे गराज से क्या है ये प्रश्न उस आधमारे से पूछू जो अपनी जीव चलाने में सक्षम नहीं या तुम सब सीधे सीधे बता दोगे इससे पहले कि तुमारी जीव काट लो जंगल में साब के डसे एक व्यक्ति और उसकी साथ छोटी से एक पहुचा दिया ये सच है महामंत्री जी उसमें नाम मात्र को जान बची थी काली घट के गुरु कुल में बच्चों को छोड़कर लागते सब उन्यमाया के कोठे में आ जाओ दो चार तिन वही खाना पीना खाकर नाजगाने का आनन्द उठाकर चले जाना विनबता के साथ ने उता दिया तो ये तो बहुत अच्छी बात है कहकर तुरंट चले आए वो लोग है ना तो कॉड़ी के लिए जंगल में विशेले साप का भी उप्योब करने वाले तुम्हारे मूँ से विश के अलावा और क्या निकलेगा आप गलत समझ रहे महामंत्री क्या मतलब साप अपने उसके हाथ पर डसा था संगमन के बाद साप निकला तो वहां सो रहे युवक का हाथ अंजाने में उसे चूगया और उसने उसे डस लिया गुरुपा चन के सिवा विश उतारने वाला वैद्य इस गाओं में और कौन है इसी कारणवश उन्हें याल आये गया था अच्छा लोगों को देखकर तुझे कोई संदेह नहीं हुआ पल पल मृत्यों की और कदम बढ़ाने वाला एक पुरुश और साथ में बारा साल की आयूका एक मासूम बालब यदि कोई भी उसका चहरा एक बार दिखेगा तो कभी उस पर संदेह नहीं करेगा खबराने की कोई बात नहीं थोड़ी काले में चलिया हूँ अपना मूख खोलो आँ तीखे लग रही है तीखे लग रही है क्या शरीर में विश भैल चुका है समागम की स्थिति में सापों में विश की मात्रा कम रहती है इसी वज़े से बच गया है अब अब इसे सोने मत देना सोने में खत्रा है तुनिया इधर के उधर हो जाए पर यह सोना नहीं जाएए अब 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 तुम्हें रंगों के बारे में जानकारी है साधारन देवताव के लिए हरा रंग पारवति और लक्षमी को सुनहेरा रंग शिवजी के लिए श्वेत और सुनहेरा और राजाओं और युद्धाओं को उनका लाल नदियां सर्प, हिरन और मोर एक साथ आ जाए तो इसका क्या आर्थ है जंगल या घोर जंगल खेलते नीलकमल का आर्थ पूर्णिमा तो तुम्हें चित्रकारी में रूची है हम जो भी देखते हैं उसकी एक छवी होती है तुम्हें सब ग्याद है, समझदार हो थोड़ा सा रंग मैं भी भरूँ क्यों नहीं आप मेरी पर्णानी को जानते हैं मैं तुम्हारी पर्णानी की बारे में कैसे जानूगा क्योंकि आपका चहरा उनसे बहुत मिलता है तुम मुझे बड़े मामा जी बुला सकते हैं आती सुन्दर मामा जी को पसीना आ रहा है विश्का प्रभाव शरीर से बाहर आ रहा है अंतर दृष्टी से आपने क्या देखा किसी की कहानी देखी जिस कहानी को कोई भी न सुनाए और ना ही कोई उसका स्मरण करे ऐसे किसी की कहानी हमने भी सुनी है मेरे बड़े मामा की कहानी जिनने सब कुल द्रोही कहते हैं देखिए उस सुपारी की पेड़ की उच्चाई पर बिजली की तरह तेज गती से उच्छल कर करतब करने वाले मेरे बड़े मामा जी पर उन बड़े मामा जी ने ऐसा कौन सा अपरात किया था कुल देवी के आदेश को ठुकरा कर हमारा अपमान किया और फिर भाग गये पूरी कहानी बताओ, मैं भी तो सुनू मेरे बड़े मामा जी जैसा महा योधा ना पहले कभी था और ना कभी होगा इतने तेश की दिखाईगी न दे और कोई सोच भी ने सके इतना उंचा उंचलते थे और उर्मी का प्रयोग उनकी तरह और कोई भी नहीं कर सकता है पंच भूतों का भी ग्यान था उन्हें सुना है किसी को भी बिना छत्री के केवल डंडा चलाकर भीगने नहीं देते थे एक बार घोर वर्षा में केवल तलवार चलाकर साड़े तीन कोश चलके आये थे जो साथ में थे उन पर एक वून भी पानी नहीं गिरने दिया तुम्हें लगता है ये सब संभव है जिन लोगों ने उन्हें देखा है उन्ही का कहना है ये सब उस विश्वास घाती बड़े मामा का कोई नाम नहीं तुमने किसी से पूछा नहीं उनका तु नाम लेना भी मना है तो फिर भला में कैसे पूछता उसने देवी का आशिरवात ग्रहन करके परंपरा के अनुसार युद्ध कला में ने पुड़ता पाने के बाद सब के साथ विश्वास घात किया परिवार को शत्रूओं के सुपूर्द करके कुल कबदला लिये बिना भागने का पाप किया है मेरे घारेलू रह से जानकर आप छल तो नहीं करेंगे मैं तुम्हारी काथा इसलिए सुन रहा हूं ताकि तुम्हारे साथ कोई उश्वास खात ना करें कोई भी नहीं पात्र में जितना था पूरा पी लिया शरीर अब ऑशदियों को सुईकार करने लगा है भूख लगना तो अच्छा संकेत है तुमने कुछ खाया मुझे भूख नहीं है हाँ उसके लिए भी ओशदि है मेरे पास भोजन देखता हूं तो मुझे मा की आदाती है और उन्ने भुलाने के प्रयत्न में मेरी भूख मिट जाती है आज मुझे ही अपनी मा समझो अभ्यास पूर्ति के बाद जब तुम घर लोटोगे तुम्हारी मा तुम्हें वहीं मिलेंगी पता नहीं मैं वापस जा पाऊंगा या नहीं निसंदे तुम वापस जाओगे ये तुम्हारे बड़े मामा का वच्छन है मैं मामांगम देखना चाहता हूँ अंग्रेज जीनियोर अरबी वहां आकर हलचल मचा देते हैं फिर भी वो एक अविस्मन नहीं अनुभाव है मामांगम का महानुत्साओ जहां तक नजर जाए वहां अंगिनत शिविर दुकाने और व्यापारियों के भीड से भरा रहता है वो माया माजा कैसी है उसकी बनावट वैसे तुम वहां देखना क्या चाहते हो सामुदरी को कोई जाल भीछा हुआ है पुत्र हमें सतर करेना होगा मामा जी मुझे नीन नहीं आ रही आप सोजाए मैं बैठता हूँ चलो ठीक है पुत्र तुम मेरी रखाली कर सकते हो और जब तुम्हें नीन आए तुम्हें रखाली करूँगा प्ष्ष्ट मंदर के पास स्नान करने के लिए खाल उसके पूर्व में स्तरियों के लिए विश्राम घर मंदर के मुख्य दुआर से वा गई और महल तक का कच्चा रास्ता और फिर उसके बाद मंगा टचन के हवेले नदी के इस पास देखके करा मंदर के पास एरल पाड का खेत और घर महलों के चारों और उची उची दिवारे संकट का संकेत मिलते ही वो सामुदरी को छुपा देगे सामुदरी के मन्च के बारे में तुम कैसे जानते हो खुशी के कोलाहल और आतिश बाजी के बीच देवी मा की पाल की आत्रा निकाली जाती है और वहीं से प्रस्थान करता है सामुदरी. आतिश बाजी के बाद जनता शांत हो जाती है और तब हमें विरोध प्रकट करना होगा. ये सब तुम्हे किसने बताया. कहां से मिली तुम्हे जूटी बाते. बताओ. वह जोलेटे बताजी करना हुँ प्रकट करना हुआ है खाम. बताओ! शक्त्रु नहीं, एक ही लह हुआ है, योद्धा बनकर अपनी जान का बलिदान देने का जिने वर्दान मिला है, उसी कुन काउं है शक्त्रु नहीं, जान कुन काउं हुआ है यह जो पुआ है यह लह को ऑस बासर ना कर सक्त्रु नहीं, जान कर दो इसे विद्धान मिला है वहां Be teaspoon 집 उनर कर में कर में आर . कर में स्रीं कर दो कर में कर दो कर दो कर दो अपने आसपास के मासूम लोगों की हत्या करने के लिए मैं योद्धा नहीं बना ममांगम के सिंगासन को तैकाने में पहुचाने वाले सामुद्री ने पराजय को जीत में परिवर्थित किया तो सारी बदनामी मैंने खुद उड़ दी जान लेनी है तो ले लो मैं खड़ा रहे किया चुपचा मगर पलको की तरह हाथ पर भी तेश चलने लगे शरीर नई नई तरह से कलाबाजियों के उपर कलाबाजिया करने लग गया यह सब मनगणन कहानिया है कायर है या अदमी इसकी बातों में मताव पुद्र अपना दीरज ना खो देना आत्मगाती यो था जो मैदान छोड़कर भाग गया वो हमारा वंशच कैसे हो सकता है पुत्र क्या है कायरता रक्त न बहजाए यह सोचकर पीछे हट जाना मासूमों के लहू से हुली खेलने वाने सामुद्री को मरे हुए कई सद्या बीद गई मंगल राजा ने सब को छोड़ दिया फिर भी वल्लु राज के नायरों के अंदर जोरमुखी आज भी जीवित है उन्हें भड़काने के लिए कुछ मुसल्मान भी जिस घटना को किसी ने नहीं देखा उसके लिए तुम इस बच्चे की बली देने जा रहे हो मृत्य से मित्रता तुम्हें मारने की प्रतीक्षा करने वालों के सामने मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगा ये मुखाटा मैंने तुम तक पहुचने के लिए धारण किया था अपनी आयू और शरीर उनकी सेवा में समर्पित करो जिनका तुम्हारे अलावा कोई नहीं तुम लोगों का लक्ष अब से यही हो आज के बाद तुम्हारे इस यात्रह में तुम पर कोई खत्रा नहीं ये मैं देख लूँगा सुनो दुष्ट अमारे लिए तुम बहुत पहले ही मर्चुके हो और अब तुम्हें जीने का कोई अधिकार नहीं तुम मुझे अपने ही आतों से मारूगे जब मैं घर से निकला था तब तुम अभ्यास आरम भी करने जा रहे थे अपने वरत के पहले दिन ही तुम्हारे हाथ से तलवार गिर गई और तुम्हारी जांग में चोट लग गई वो देखकर तुम्हारी मामी और नानी दोनों रोपड़ी और मैं भी मगर तुम उस भीड़ा को सहन कर गए सब ने तुम्हें शूरवीर कहा बार तुम्हें इस रात में ठंड से बचने के लिए कंबल की आवशकता होगी मगर इन बच्चों को नहीं जिनोंने सवगंद खाई है हाला कि महल में आए विदेशी व्यापारी की आँखों में पट्टी बांदने के लिए तुम्हें संगीत में कंबल की रचना करनी होगी कल सूर्यास्त के पश्चात नाव नाव घटी के समय पर महल के चारों तरफ पहरा देने वाले सारे सुरक्षा कर्मी नीन की अवस्था में पहुँच जाएंगे तब तुम्हें यात्रा प्रारम करनी है अब से मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा तुम विश्वास कर सकते हो गुरुपच्छिन पे किसी से भी बढ़कर इस हवेली के विविद साजो सामगरी के विवरण के अनुसार अभी तक समर की कम से कम दो बार मृत्ती हो गई दो या उससे भी अधिक कारणों से जिस युवाप पुरुष और मासुम बालक को इन्होंने सहारा दिया और इनको सहारा देने वाले कुरुपित्यादी दिख्वी ले रहे हैं शाहे किसी के लिए भी हो इस चित्र रचनाद्वारा उसने किसी को मामांगं के मैदान का नक्षा दिया इरामा इसके पीछे के सत्य को खोजने का हमारे पास समय नहीं समर की हत्या इन सबने मिलकर की है इस हत्याकान में तुम सब का कोई न कोई किरदार अवश्य है नहीं तो उस रावन का बद करने के लिए एक महा उतार की आवश्यक्ता होती नहीं को बात्स का की रामा इन समय इन समयर आवर मिलकर की into प्रणिख के लिए नहीं का की अवश्या आवश्यक्ता है प्युँ, का ये विर्लावन थे एकी एक रहिए ख्युष्याश्यम ख्युष्यण मिलकर उस्याद़्िश्यम चानोंकश दा störक कर दो, डिल नुए यूदय कोलvan डाला कि आया। तेक दो कि एक प्ते लड़े जड़े जड़े आड़े आड़े यूब इस लिगता हुआ है कर दो कर दो एकूर ने हुआ है अगिला कि इजा जा रचेवा हैं फिर सुड्किर्णी जुटू्डर में पर जोराराद हैं लडरादे फिर ग्यार उने कि लडिछ सावया हैं, लोरारादे हैं, लोरारादे वोरारादे रारा ये झाच। ख़िती चौफेश्ग कुरेशियों से तुम्हें पूछना चाहिए था चंदरोद के पराक्रम के बारे में बस यही खेद है कि तेरा सड़ा हुआ खून इस पावन धर्ती पर गिरेगा दुनिया का सामना करना छोड़के औरतों के फीछे छुपने वाले नामर्द कुत्ते का वल्लुवराज में आज अन्धिया तेरी मृत्यू तेरा सभाग है कोया ऐसा है तो वो कुरुप और उसके साथ निकले बालक और पणिकर ही है महराज पर निशाना साथ कर आये हुए वल्लुवराज्य के योध्धा हमें उनके पीछे नहीं आगे यात्रा करनी होगी वल्लुवराज्य वाले घुलामी का जंडा नहीं भेजेंगे और आत्मगाती योध्धाओं को हम मार देंगे याद रहे वो लोग महराज की परच्छाई तक को छूँ ना पाए चलो चलते हैं महामंद्री जी इने इन में से किसी को भी मारना मत यहाँ पर जलते हुए दीपक से ही आग लगानी होगी उसी के साथ चलेगा इसका और इसकी सक्यों का अंतिम्रित्ति उन युद्धाओं को मार के जब मैं इस रास्ते से लोटूंगा तब यहाँ पर इस कोठे की जगह एक विशाल और गहरा तालाव देखना चाहता हूँ मैं इरामा इसकी आँखों पर पट्टी बांदू ताकि उन्नी मया को इस दुनिया में दिखाई देने वाला आखरी पुरुष मैं हूंगा नहीं तुम उनका बाल भी बाका नहीं कर पाओगे तालाचनूर क्योंकि युद्ध में आज सक सर्वनाश हुए इस राज्य की हजारों और तों और बच्चों की जान और दुआ कुरुपच्चन के साथ है चाहे मा की कोप में ही क्यों न छिप जाए सामुद्री को बाहर निकालकर डस ही लेगा ये नाग राज इस कोठे के दीपक कभी नहीं बुझेंगे मं görुए पुए कुए झाँ कर एह क Yo तो म इसके खुफ्यां के हमेशा तुम दोलों पर हैं। जिन रास्तों को हम जानते थे, आप उन पर यात्रा नहीं कर रहे थे। पहाडियों के पास आप तीनों को देखने के बाद मेरी जान में जान आई। फिर भी मुझे संदेव हुआ कहीं आपका कोई पीछा तो नहीं कर रहा। संदेव दूर करने के लिए मैं दो कोस पीछे तक दोड़ कर गया। अब आगे। जब आप वागायूर पहुचेंगे, वहाँ नदी किनारे नाववाला आपकी प्रतिक्षा करता मिलेगा। जानते हैं जजमान, घर से यात्रा शुरू करने के बाद यहां तक एक परशाई के रूप में आपके साथ रहने का अधिश बड़े जजमान ने ही दिया था। उस दिन तुफान में खत्रे का टलना, तीर का निशाना चूकना सब बड़े जजमान के कारण हुआ। उस दिन आपको महल तक सुर्क्षित पहुचाने वाले भी बड़े जजमान ही थे। ये बात महल में पहुचते ही सेना रवाना हो जाईगी। वो यहां भी पहुच सकती। यहां नहीं पहुचेगी जजमान। इस आदिवासी इलाके में कदम रखा तो अपनी जान से हाथ दो बैठेंगे वो लोग। सहारा देने वालों की भी जान लेनी की आदत है उनको। हमेशा ऐसे ही होता रहा है। मारने और मरने वालों के अलावा साथ देने वालों को भी अपनी बली देनी होती है। इनकी जगह कोई नहीं ले सकता जजमान। 20-30,000 सिपाहियों के पीछे चुपे रहने वालों के नजदीक नहीं पहुच पाएंगे। जो आपकी तरह युदकला और कलाबाजी में नहीं पुण नहीं तो एक शड में उसका अंत हो जाएगा। मैंने तो कभी नहीं देखा। लेकिन आपके बारे में बुजुर्गूल से सुना जरूर है। अब कुछ दिनों में ये विश्वास हो गया कि वो सब केवल कहानिया नहीं है। अगर ये नहीं गए तो देश की इज़्जत नहीं बचेगी। सामूदरी को सही जवाब जीब से नहीं, तलवार से देना होगा। समय आने दो, सब समाप्त कर देंगे। इस दलदल में फसकर लाचार होने वाला अंतिम योद्धा हूं है। असंभो को संभो में बदल कर यश्प्राप्त करना चाहा। लेकिन पराजय का सामना करना पड़ा। तुम दोनों मासूमों को जो मेरे अपने हैं, उन्हें उस खुनी मादान में धटेलने को मन नहीं करता। हिम्मत नहीं होती। तुम दोनों को अपने से दूर कैसे कर दो भाला। मैं अब किसी बात पर आड़े नहीं आओगा। तुम्हारे आगे कमार्क देवी मा दिखाएंगी। कातो, उस तरफ के पेड़ों में सब को चोकाजना कर दो। आगे कोई खत्रा नहीं है। कभी कभार पेड़ों के पीछे शिकारी छुपे होते हैं। आदिवासी और दूसरे जन्जाती के कबीले वालों के बीच में मैंने पहले से अपने लोगों को चुपा दिया है। कोई कोट से आने वाली सेना से इन जजमानों को बचाने के लिए। मामांगम में जाना तै हो गया। तो हर योद्धार राज्य की धरोवर है। और हर देशवासी तुम्हारा मित्र है। आज यहां तेरा डालेंगे। कडपर का युद्ध करा कुरकुल। यहां की परचाई भी तलवार ली हमारी रक्षा करेगी। यहां इससे पहले कभी आये है। वहां उस जगे बड़े आदर के साथ चटाई पर बिठाकर मुझे भूजन कराया गया। जब मैं थुरनाव आय जा रहा था। भूजन पर उसी रहे थे, कि जंगल के बीच जहरना पार करके, कनपा के मित्र मरिकार के पत्नी यहां आई, और हमें खत्रे की सूचना थी। उनके परिवार वाले जो बाजार गये थे खरिदारी के लिए, उन्होंने लोटकर उन्हें सूचना थी। खोड़ी कोट से आने वाले सेपाहियों को देखकर, भूजन छोड़कर मैं उठने लगा, तो कनपा ने कहा भूजन मत छोड़ो हम देख लेंगे। जब मैं निकलने लगा तो वहां औरतों ने, जोरो शोरो से मुझे विदा किया। रास्ते में फूल बरसाकर, और कुछ तो रोने भी लगी। वहां से निकलकर पहार पार किया ही होगा, कि तलाचे नूर की सेना वहां पहुंच गई। चारो तरफ से उनको घेर लिया। और उनके साथ आई हुई फिरंगी सेना ने, सब कुछ खत्म कर उनका सर्वनाश कर दिया। पूरी तरह लूट लिया। बड़े-बड़े गड़े बनाकर उन्हें दफना दिया। इस साथ मखाती उद्धा के लिए सब राख हो गया। यहां के परचाई पर भे तुम इश्वास कर सकते हो। मैंने कर्णपा की वीर्था की गाता सुनी है। इतना बड़ा त्याग करने के पसचात्पी। आप अपने लक्ष भूल गये। उड़ोंने अपने प्रान त्याग दिये। पर आप अभी वी जीवित है। वीर्गती को प्राप्त होने से पूर्व उस पहले आत्मगाती उद्धाने अपनी आवाज उठाई होगी। विश्वासगात के कारण होने वाली मृत्यू के बारे में। अपने कुल की महिमा को गौरानुवित करने की परंपरा और वीर्था के बारे में। इस माया सागर में केवल मृत्यू की लहरे है। इस मंगल का और कोई नहीं है। कोई भाई बहन या बाल बच्चे अपना परिवार। एक बेटा था तुम्हारी उमर का। एक मासूम जो बोल नहीं सकता था। जब काड़ाम पुड़ा गय थे, वहां उससे भी मारती है। बेचारा, मृत्यू के बाद शरीर का दहसंसकार क्यों करते है। तभी वो आत्मा पंचभूत में यानि प्रकर्ति में विलीन होती है। जैसे मन परमात्मा में लीन हो जाता है। दससकार नहीं किया तो वो शरीर चीलकवो या गीदर का भूजन है न। मेरा शरीर यदी ठीक से नहीं जला तो… तुम्हारे साथ ऐसा कुछ नहीं होगा। हो भी गया तो क्या। ये भी तो प्रकृति का ही भाग है न। मृत्य के बाद भी उसका नाम जीवित रहता है। उससे भैर रहता हो लोग। मामांगम में भाग लेने के लिए अगर एक भी उद्धा वल्लव राज से जाता है, तो यहां की औरतों के मन में चिता की तरह जलते बदले की आग की वजह से है। अपने सगे भाईयों और बेटों की चिता की आग की धदक उनिस्त्रियों की सीने में रहती है। ऐसे ही विरांगनाओ की कोक से मैंने और तुमने जनम लिया है। और उन्हीं का दूद पीकर हम बड़े हुए हैं। नहीं उन्हीं। तेरे शरीर को चील कववया की दड़ का भोजन नहीं बनने दूँगा मैं। जा के सोजा। यात्रा नम्बी है। इसे तुम अपनी मा समझ कर उन्हें अन्न खिला दो। यदि हम जीत कर लॉट आए तो फिर मा का क्या होगा। मृत्यू उनकी नहीं वही है उन्हीं। विजय प्राप्त करने के भरम, अपने जीवन को द्यागने वाले तो हम है। हमारे साइयोक के लिए मृत्यू प्राप्त करने वाले हजारों योद्धा भी। उन्हीं के लिए पृनिधान करना है तुम्हें। जान्या shock गते हैं। कि अंगिनत सैनिकों के चक्रवियू को तोड़कर अपने लक्ष प्राप्ति के लिए एक आत्मघाती युद्धा का रक्षा का वच अन्य युद्धा या सैनिक नहीं वुस्वेम है तर्ती पर हमें जकड के रखने वाला कोई भी बोज हमारे मन में नहीं होना चाहिए केवल भाय को ही नहीं त्याग ना है हमें हमें बांद के रखने वाले उन रिष्टनातों को भी एक आत्मघाती युद्धा की कलाबाजी महान कलाबाजी में तभी बदलती है उन जंजीरों को तोड़ कर रिष्टे की जड़ काट पाओगे तुम लोग ऐसा हुआ तो लक्ष संभावा है बांद कर रिष्टे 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 शमा चाता हो, कुलित रोही की मुद्रा लगा के, परिवार सही पूरा देश, जिसे दोर किया उस हरदाय में छुपे, प्रेम और करना को में चान गया हूँ. अब और मामंगम नहीं होगा, ना ही हम जैसे योधा, हमारे साथ साथ ही ये लहो का खेल समाप्त हो जाए, आशिर्वाद दीजे, जहां मैं पराजित हुआ, वहां तुम भी पराजित होगे, ऐसा समझना मेरी भूल होगी, सफल होकर मेरी शमका को दूर कर, अब भ्यास में जो और जो भी दाउपेच मैंने तुम्हें सिखाए, सदेफ तुम्हें स्मरण रहे, कुल की मान मर्यादा बनाये रखने के लिए, इस फूल से बच्चे और तुभारी बली देनी की नौबत ना है, रिदय में पीड़ा है फिर भी, अपने गुरुओं को स्मरण करके तुम दो झाल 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 टारे जेल बादे जान जे घाता में जैं चीजट जो ग्यांटर सुर्थ गवाइगर Спेंगर के ज्रिज आए जो टोगए जोरान तो ट्उलन कोड़ेगर beta मौईन खतीर अरीब लल अला सीने में कटार लगे या किसी का हाथ मौईन हमेशा रहेगा अपने अजीज के साथ तो नाक्षा लो इस रनप्रमी में मेरी वुत्य हुए तो परिवार को सम्मा और मुझे स्वर्ग प्राप्ती यदि तुझे कुछ हुआ तो तेरी अम्मी और बेकम को आसू अपनी आखरी सास लेने से पहले मेरे अबबाजान ने एक ही बात करी थी कि मरते दम तक मुझे तुम्हारा साथ देना है अबबू की बात मेरे लिए अल्ला का हुकू है इस बार शहीद होने नहीं दुश्मन का सर कलम करके तुम्हे अपने कंधों पर बिठा कर घर लो दूगा चला कि मैं तुम्हें अज़े बात मामबगा जयst दो दुम्हें खर थी छुम्हें थी कि मैं दोग्ष्वें थिये अजरा वो भी वजबू रिए गला रखर रगजा वोबका ज € ईपका जोई फिर तुटुर बढ़ने पूंजी तु nooit पूंजी इस सामराज्य में राज करने वाले आदर्निय सामुदिरी महराज के मामंगम महोतसव का मुख्य संचाला के रोप में पद्दवी लेने में यदि कोई विरोध करना चाहता है तो सामने आ सकता है विरोध है वल्लुवा राज्य से आने वाले योध्धाओं को हमारे राज्य के समान के लिए तुम्हारा शीष चाहिए सामुद्री का सर काटे बिना ये योध्धा लोटेगा नहीं तयार हो जाओ सामुद्री कर से विरोधात को थिरोध बिना राजरी के विरो फ्राज के बिना है किम्हादाद थे तुम्हारा है इवरोधा है नो मिढ अजवMore औिया एया पिंड कर फूड़ On बड़ कुछ। पिस खिए ड़ी एक प्रूँ जैज दवर चाहँ ज testim विल जे विल जड़ प्रूत चाहँ प्रूत विल जड़ जग जड़ कर दो कर दो कर दो कर दो अ कर दो कर दो हो दिए अए भार। वार कर दूंट दोड़ोस ए! कर दो! व apology कर दो और एतर आ कर दो टूर लाँ पह या पार पार डार हुव कर दो कर दो में दें देया हूँ कर देखर कर देखर कर दुछ कि उखना कि दोह दो जोग अ ईजह को हो फ स्य हैं है ? कि अईरएग में कि लिजफ कि यद आपचा रिजर को अ उत more कि उन्स पॉँ़ वुँऊक रड़ियो जुँ़ और तम ंपफ़ framework वह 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 वų और युङ वह वğ कि अरिऑ गूंग कि अ только परिऑ पूर ज्लेग कि अरिऑ और रध 가지 कि अरिऑ! कि अरिब समय पालबाची पर अखने जो जो मुझेन, वब रा कि अरीट के यो जो खनेरो पूलता ऑपार्वो जड गर मुझे दिल डिलेश झाले के ההज़ तर दे टेड़ू के झाले हते हल्गूड़ार्य बाले के वुझे याल्न के घुटाचा बगली कर दो घृगब पोपिस कर दो तूुट थेग् अजनननननननननननननननननननन अब लकर लोगा है कि रिंडर फेंडर रिए पातर राएर लगा है जोरूरी धिस दोएफ वापने अंघ जोरूरी जोरूरी लगने अंट जोरूरी जलो एडनी टिर शोरूर के लगने के लिए एगन लगन हो एगन की अंट कर दो, जा रंचаться कुंदिए एकृट पनावा कर दो! कि लाetter!!! करदा कर।ो कर। तो कर दो करना कर अतीरत कर दो Crischer कर दो कर दुर प्यख़ह जए लो थो झात dawना! जए एक ए! वो! कि बढ़ाखि रुश करएंग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो महता ने बचा लिया जोड़े जिजमान का शरीर यहां नहीं है इन लाशों के बीच यहां तू क्या कर रहा है आत्मे घाती योद्धा के नए लोग गीत की कहानी पक्की करने आया हुए धर्म योद्धा के शरीर को चुपाने की कहानी कल से बंजारे गाते फिरेंगे उस योद्धा के शफ को ले जाने वाला चाहे कोई भी हो सीमा पार नहीं कर पाएगा पीस हजार की सेना भी भेज़तो एक भी लोट कर नहीं आने वाला तलवार और ढाल के बिना मामांगम के मंच पर चड़के सामूदरी की नाक के नीचे से उस मासूम बच्चे का शरीर यहां से कोई ले गया है तो वो कोई और नहीं हमारे बड़े जज्मान है चंद्रोत बड़े पणिगर आत्मघाती युद्धा का शर्ण असले कर आने वाला चाहे मनुष्य हो या कोई पशूम इस सीमा को पार नहीं किया है कभी जंगल पार करने वाले उस राज द्रोही को इसे मिट्टे में दफना दो जने घजए में झाल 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 कर देंग एंग से कुछरें का थे का खुछरें एल एल इंग कर दो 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 टूइरो और सदोर रागन जो नहां क selfish अप्सम्टर्डरो एक इस अगाफ प्सिरने घुर्डर फैस जरी बेगे जिए एक जुए एक ले जुए से जा ख़ए जयरे नहीं जुए तम रादे कि दिश्टर में इए यॉ्डर्णे छार ख़त में इए पन को बें जात टार आव ऐ खुर्सामधा था कि अपट गृटन हम एक अपकी और साथ जाएंगां एक है यह थो जाएंगा था पराफ़ फसे ड्सा प्रजूर से तिजब करता जाएं एक जाएंगा जाएंगा विर्प्रेश प्रेश बगमपा इस जानकी ता जारी जा खुटनुबर को अटर रहता कि सामूदिरी के लिए आहूती देने वाले तेरे परिवार के सदस्यों का रक्त जितना भी पिला दू मेरी तलवार की प्यास नहीं बुझ रही बढ़े पणिकर पहले बाजार से घर लोटने वाला तेरा बेटा कल मैदान पर तेरा भांजा मंज के पास इतना सा वालग और अब देख मेरी तलवार को न्योता देने वाली गर्दन के साथ मेरी आँखों के सामने तू बड़े नाठ देवी मा के लिए मंदिर के लोहार ने जो तलवार बनाई उसी तलवार से अंत करना है तेरा और तेरे परिवार का करूंगा मैं आदि शक्ति को समर्पित वीरियोधाओं के रख से पवित्र होई इस पावन तलवार को तेरे शरीर में बहते गंदे रख से अपवित्र नहीं करूंगा तेरे हाथों मारे गई योद्धा और साधारन लोग जो भी आज तक इस तलवार का शिकार बने हैं वो केवल थोखे के कारण जोड़ा चोड़ा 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 इसाधा जदे प्राह चोड़ा लाँ, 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 लाँ यह वो मासूम बच्चा है, जिसे कुल की मर्यादा का मान रखने के लिए तुम सब ने महाँ बेचा था. जिसने इसकी जान ली, वो सामूदरी या उसकी सेना नहीं है, बल्कि पिछले साड़े तीन सो साल से अपने मन में बदले की भावने लिये जीने वाले तुम सब हो. अब रोने से क्या लाब, इस राज्य के स्तिती पुर्षों से अधिक तहिनी है, ये मेरे इतने बरसों का अनुभाव है. तेरी मांग का सिंदूर बचाने के लिए, जीवन में कभी हथियार न उठाने की सौगंद को मैंने तोड़ दिया था. ये शाप है, इस राज्य पर हमारे परिवार पर. इन सबसे दूर रहने वाले मेरे बच्चे को भी कोई बचा नहीं पाया. खिलने से पहले ही मुर्जा गया ये बच्चा, देव पुत्र के नाम से जाना जाएगा. सारे दाव पेज जानकर भी, अभिमन्यों की भाती अंत को प्राप्त करने वाला ये बच्चा, अंते मात्मगाती योद्धा होगा. सगे भाईयों को महा चक्रवर्तियों के समक्ष मरने के लिए छोड़ देने वाले तुम लोगों की आग खुलवाने का उत्तरदाई तुम मुझे मिला है. सब कुछ जानने वाली देवी माह हमारी भूलों को शमा करें. इस धर्ती पर जनम लेने वाले किसी को हान ही न पहुचे. उसके लिए मैं अपनी मृत्यु तक सदेव तत पर रहूंगा. मामंगम के इतिहास में कभी भी तिर्णावाया से किसी भी आत्मखाती योध्धा की लाश वर्लुवा रज में लाई नहीं गई सिवाए उसे घटना के. उस अनोखे वार्दात का सबूत है. केरल के मलप्पुरम जिल्ले के मक्कर परंब में पांग नामक गाउं की मिट्टी में सो रहे मासूम चंदुन्नी का समारक. उसे वहां लेकर आने वाले योध्धा या योगी का नाम इतिहास में रिखांकित नहीं किया गया है. लेकिन ऐसा एक व्यक्ति बंजारों के गीद की चंद पंक्तियों में जीवित रहा है. नए नए हथियार लेकर आज जब आत्मखाती योध्धा निकलते हैं, तब हम बिना खून के दाग लगे एक नए सुप्रभात के लिए उस अमन के फरिष्टे को याद करते हैं. लेकिन आत्मब heiß हैं तब आत्मफा च्तियों में रिए एकिए सुप्राह टिए इाकर रहा हैं, तब हैं ये रहा हैं, तब हम लेक कि चंद आत्मः सिड़ते हैं, तब हम आत्मऻों केंवा चत्मान द्मतित ऑислशना ज heap हैं, वेकmän इंसा कaktu दोब हाँ ici एकम जोंग 레ॉसे में झाल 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 झाल